नमस्कार, मैं आपके साथ अंजना और आप देख रहे हैं the Khabardar news. आइए एक नजर डालते हैं कुछ खास खबरों पर।
ओंकारेश्वर से आई शर्मसार करने वाली तस्वीर। व्यक्ति की मौत के बाद कचरा ट्रॉली में ले जाया गया शव। मध्य प्रदेश के खंडवा जिले की तीर्थ नगरी ओंकारेश्वर में शर्मसार करने वाला वीडियो सामने आया। एक वृद्ध के शव को कचरा गाड़ी में डालकर ले जाया गया। विचलित करने वाला यह वीडियो जिले के ओंकारेश्वर का बताया जा रहा है, जहां नर्मदा के घाट पर एक अज्ञात व्यक्ति का शव मिला, जिसे नगर परिषद द्वारा नगर परिषद की कचरा गाड़ी में डालकर ले जाया गया। इस पूरी घटना का वीडियो सोशल मीडिया पर भी जमकर वायरल हो रहा है। अब जिला प्रशासन इस मामले में जांच की बात कर रहा है। तीर्थ नगरी ओम्कारेश्वर में एक वीडियो वायरल हो रहा है। इस वायरल वीडियो में एक शव को कुछ लोग कपड़े की पोटली की सहायता से एक ट्रैक्टर ट्रॉली में डालते नजर आ रहे। वायरल वीडियो में कोई शख्स बोलता नजर आ रहा है कि यह बड़ा ही शर्मसार करने वाला मामला है, जहां एक व्यक्ति का शव कचरा गाड़ी में डाला जा रहा है। बता दें कि ओंकारेश्वर में 12 ज्योतिर्लिंगों में से एक ज्योतिर्लिंग स्थित है। यहाँ श्रद्धालु मोक्ष की तलाश में आते हैं, लेकिन इस तरह का वीडियो वायरल होने से तीर्थ नगरी की भी छवि खराब हो रही है। इस वायरल वीडियो से साफ पता चलता है कि ओंकारेश्वर नगर परिषद की लापरवाही है। शव को घाट से उठाने के लिए नगर परिषद को शव वाहिनी भेजनी चाहिए थी, लेकिन ऐसा नहीं किया। वहीं इस मामले में जिला कलेक्टर अनूप कुमार सिंह ने जांच के आदेश दिए हैं। उन्होंने कहा कि अभी कुछ देर पहले एक वीडियो हमारे संज्ञान में आया है, उसकी जांच के लिए ओंकारेश्वर सीएमओ को बोला गया है कि इसके पीछे का कारण बताएं। पता किया जाएगा कि वहां शव वाहिनी है या नहीं। अगर नहीं है तो वहां पर शव वाहिनी की व्यवस्था की जाएगी।
अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।